Hello and welcome, my dear students. I am Prakriti Kapoor and I welcome you on my channel We Assist You Kapoor. तो आज हम बात करेंगे passion for sports, new learning to communicate class 8 की unit 4 के सेक्शन 2 के बारे में, जो कि है Ageless wonder Leander Paes. हम ऑलरेडी सेक्शन 1 कवर कर चुके हैं और इससे पहले के सभी चैप्टर्स, सारी यूनिट्स हम कवर कर चुके हैं। तो अगर आपने अब तक वो नहीं देखे हैं तो मेरे इस channel We Assist You Kapoor को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसमें class 8 की प्लेलिस्ट को विजिट कर लीजिए। तो वहाँ पर आपको जो है लिटरेचर के, कोर्स बुक के और ग्रामर के सभी चैप्टर्स मिल जाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या है इस पर्टिकुलर स्टोरी के within. Section 2, ageless wonder Leander Paes. Leander Paes एक, अ, प्लेयर हैं और इन्हें कहा जाता है Ageless wonder, यानी कि उम्र बढ़ती गई लेकिन इनका जो एक अपने आप को रिप्रेजेंट करने का तरीका है और जीतने की जो एक फ्रीक्वेंसी है उसमें कमी नहीं आई, इसलिए इनसे कहा, इन्हें कहा जाता है कि एज का इन पर कोई असर नहीं पड़ा। Ageless wonder माने जाते हैं ये। Leander Paes एक टेनिस सुपरस्टार हैं, लेजेंड है कह सकते हैं हम। तो टेनिस के फील्ड में इन्होंने अपना बहुत अच्छा नाम कमाया है। आज हम इनका एक इंटरव्यू पढ़ेंगे, जिस इंटरव्यू में उन्होंने बहुत अच्छी बातें बताई हैं जो कि बहुत इंस्पायरिंग और बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटिंग है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या है इस इंटरव्यू के within. There is no stopping Leander Paes. कहा जा रहा है कि ऐसी कोई चीज़ ही नहीं है जो Leander Paes को रोक सके। He has proved time and again that age is just a number. उन्होंने इस बात को प्रूव करके दिखा दिया है कि जो वक्त है और जो उम्र है वो सिर्फ गिनतियां हैं, सिर्फ काउंटिंग्स हैं, सिर्फ नंबर्स हैं। If you have the determination, passion and unending desire to win. अगर आप अंदर से चाहते हैं कि भाई आप जीतोगे, अगर आप के अंदर जीतने की इतनी ज़्यादा डिज़ायर है तो आपके लिए एज और ये सब चीज़ों का कोई बहुत बड़ा मैटर नहीं होगा। यहाँ पर बात स्टार्ट होती है इन अप्रैल 2018, अप्रैल 2018 में he created another record as the most successful doubles player in history of Davis Cup. तो बेसिकली डेविस कप एक ऐसी ट्रॉफी है जो कि टेनिस में दी जाती है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि डेविस कप टेनिस में दी जाती है, तो दोनों में ही डेविस और टेनिस में दोनों में स का साउंड आ रहा है एंड में, तो उसको याद करना भी ईजी है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। तो अप्रैल 2018 में इन Leander Paes ने एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाया जिसमें उन्होंने डेविस कप जीता और बहुत सक्सेसफुली उन्होंने एक रिकॉर्ड को कायम किया है। Surely there is more to come but it's getting tougher by the day, admits the legendary tennis player. देखो, इस बात में कोई दो राय नहीं है, कोई संदेह नहीं है कि बहुत सारे ट्रॉफीज और बहुत सारे अवार्ड्स वो अभी और जीतेंगे, पर जैसे जैसे एक एक और दिन बीत रहा है, इस टेनिस प्लेयर के लिए, इस लेजेंड के लिए, इतने महान टेनिस प्लेयर के लिए काम थोड़ा डिफिकल्ट होता जा रहा है। It, it gets harder every day, every year to keep pushing the body and mind. पे आप, um, Paes told Roshni Oliveira in a chat. तो यहाँ पर जो Leander Paes हैं वो बताते हैं कि किस तरीके से हर अगले साल उनके लिए अपने बॉडी को स्पोर्ट्स के लिए तैयार करना कितना डिफ़िकल्ट होता है। रोशनी ओलिवियर जो है यहाँ पर ये एक उनकी बेसिकली हम कह सकते हैं इंटरव्यूअर हैं जो उनका इंटरव्यू ले रही हैं, बेसिकली उनके साथ क्वेश्चंस कर रही हैं। तो उन्होंने ही बात उनको चैट में बताई थी, जब बात हो रही थी उस दौरान बताई थी कि बहुत डिफ़िकल्ट है उनके लिए हर साल अपने आप को इसी तरीके से मेंटेन रखना, क्योंकि अब उम्र बढ़ रही है और बढ़ती एज के साथ लोगों की क्षमताएँ कम होती हैं। Where he also spoke about the changes he had to make to his fitness schedule. जहाँ पर Leander Paes ये भी बताते हैं कि उन्होंने बहुत सारे चेंजेस किए हैं अपने आप को फिट रखने के लिए, अपने शेड्यूल में बने रहने के लिए। His future plans, the rapport he shares with Mahesh Bhupathi today and his daughter Ayana. तो वो ये भी बताते हैं कि और भी क्या चीज़ें उनके लाइफ में चल रही हैं, जैसे महेश भूपति के साथ उनके रैपोर्ट यानी कि फ्रेंडली रिलेशन, मतलब एक अच्छे संबंध कैसे हैं, और अपनी बेटी अयाना के बारे में भी उन्होंने कुछ बातें इस इंटरव्यू के विदिन बताई हैं। तो हम उनके इंटरव्यू को पढ़ेंगे और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर सीखेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, how do you react to the compliments like ageless wonder and timeless wonder. तो यहाँ पर जो उनकी इंटरव्यूअर है रोशनी, वो पूछती हैं कि जो आपको इतनी तारीफ़ें मिलती हैं, आपको इतने कमेंट्स कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं कि आपके ऊपर एज का कोई असर नहीं है, टाइम का कोई असर नहीं है, आप Ageless wonder हैं, टाइमलेस वंडर हैं, उस पर आपका क्या रिएक्शन रहता है, आप क्या उसके बारे में सोचते हैं। तो ये बताते हैं विद अ लाफ, थोड़ा सा हँसते हैं Leander Paes और कहते हैं, I remember talking about the age factor a couple of years ago. At that time I said age is just numbers. तो वो कहते हैं कि कुछ साल पहले जब मुझसे किसी ने ऐसा सवाल किया था तो मैंने उनको बताया कि हंस के बताया कि एज जो है कुछ नहीं है, वो सिर्फ नंबर्स हैं। Now I just laugh about it. तो वो कहते हैं लेकिन अब मुझे उस बात पे हँसी आती है। But seriously the tennis ball that you hold does not feel any age. तो वो कहते हैं लेकिन सच में अगर बताऊँ तो जो टेनिस बॉल होती है उसको एज नहीं पता आपकी, वो नहीं जानती कि आपकी एज क्या है। It feels the power and the speed, the spin and the energy on it. वो कहते हैं कि जो टेनिस बॉल है उसको नहीं पता कि आपकी क्या एज है, वो तो सिर्फ ये जानती है कि उसके ऊपर कितनी एनर्जी लगाई जा रही है, किस तरीके से फोर्सफुली उसे स्पिन किया जा रहा है, किस तरीके से उसे फेंका जा रहा है। तो बॉल को नहीं पता कि आपकी एज क्या है। Uh, if I am still able to contribute and make a difference, win matches, tournament and create world record, then why not. तो वो कहते हैं कि हाँ, अगर मैं अभी भी रिगार्डलेस ऑफ my age, अपनी एज के होने के बावजूद, ज़्यादा एज हो जाने के बावजूद भी अगर मैं कुछ कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ, मैचेस जीत सकता हूँ, वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बना सकता हूँ, तो क्यों ना करूँ, है ना। तो एज को फैक्टर मानकर मुझे पीछे नहीं हटना चाहिए।
All my career I have aimed at winning championships and grand slams and I am glad that I have been able to achieve what I set out to do. वो कहते हैं कि पूरी लाइफ उन्होंने यही चाहा कि वो बड़े बड़े चैम्पियंस जीतें, ग्रैंड स्लैम्स भी होते हैं टेनिस के बड़े बड़े एक टूर्नामेंट्स होते हैं। तो वो कहते हैं कि मैं पूरी लाइफ यही सोचता रहा कि मैं बड़े बड़े टूर्नामेंट्स जीतूं और फाइनली जब आ, मैंने जो चाहा वो मुझे मिला भी और मैंने बड़े बड़े रिकॉर्ड्स बनाए भी हैं। I don't know how much longer I will play मुझे नहीं पता कि आने वाले समय में कितने और टाइम तक मैं खेलता रहूँगा। राइट now अभी तो मैं नहीं जानता। I play because I have to put bread and butter on the table वो कहते हैं, मैं सिर्फ़ इसलिए खेलता हूँ क्योंकि मुझे कमाना है और कमा के अपनी फैमिली के लिए खाना लाना है ब्रेड बटर ला के अपनी टेबल पे रखना है, यानी खाने के लिए मैं खेलता हूँ। Also every match that I play now seem to be some sort of record that's enjoyable तो वो कहते हैं, और हर मैच जो खेलता हूँ, वो एक तरीके का रिकॉर्ड ही होता है मेरे लिए। तो वो एक बहुत इंजॉयबल जर्नी होती है, बहुत अच्छी होती है। It's quite motivating on hard days people people don't see what goes behind the scene वो कहते हैं कभी कभी जब कठिन वक्त होता है, जब आपके लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा होता तो ये जो है आपके लिए मोटिवेशन का काम करता है। क्या पुराने अचीवमेंट जो आपने पुराने समय में बड़े बड़े रिकॉर्ड्स बनाए होते हैं, आप उन्हीं का सहारा लेके खुद को तसल्ली देते हो कि अरे कोई बात नहीं यार, मैंने बहुत अच्छा काम भी तो किया है, आज बुरे दिन चल रहे हैं तो क्या हुआ? इसके बाद वो कहते हैं कि people does not know what goes behind the scene लोगों को तो पता ही नहीं है कि कोई भी चीज़ को हासिल करने के लिए आप पीछे कितनी मेहनत करते हो तो उनको बिहाइंड द सीन पता ही नहीं है। वो सिर्फ़ आपकी सक्सेस देखते हैं और आपका फेलियर देखते हैं और उसी पर रिएक्ट करते हैं तो लोगों को नहीं पता। The hard yard that it takes at forty five वो कहते हैं, मैं पैंतालीस साल का हूँ और मैं कितनी मेहनत करता हूँ आज भी चैंपियन बने रहने के लिए, ये लोगों को नहीं पता है। Ten years ago I would put in around six to seven hours a day and result would come pretty quick वो कहते हैं कि आज से दस साल पहले मैं सिर्फ़ पाँच छः घंटे या छः सात घंटे ही काम करता था, छः सात घंटे ही प्रैक्टिस करता था और बड़ी आसानी से रिज़ल्ट आ जाते थे बड़ी आसानी से मैं चैंपियनशिप्स जीत लेता था। Now I put in ten to twelve hours a day because the result don't come as fast तो वो कहते हैं कि मगर अब क्योंकि एज बढ़ गई है, वक्त बदल गया है, हर एक चीज़ चेंज हो गई है तो वो छः सात घंटे में बात नहीं बनती। आज मैं दस से बारह घंटे मेहनत करता हूँ उसी चीज़ पे कायम रहने के लिए। It's much much harder now कहते हैं अब ये बहुत टफ हो चुका है। You have to do more to the body more stretching more yoga and more fitness वो कहते हैं क्योंकि अब आपको अपनी बॉडी पे ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि एज आ रही है तो आपको ज़्यादा स्ट्रेचिंग करनी है, ज़्यादा योगा करना है, ज़्यादा एक्सरसाइज करनी है और ज़्यादा फिट रहने की भी कोशिश करनी है। क्योंकि तब हम यंग थे तो फिटनेस पे इतना काम नहीं करना था, सिर्फ़ खेल पे काम करना था। लेकिन अब खेल पे भी काम करना है और फिटनेस पे भी काम करना है, ठीक है?
So you have made a lot of changes to your schedule now. तो इनके जो इंटरव्यूअर है रोशनी, वो पूछती हैं कि आपने अपने शेड्यूल में क्या बहुत सारे बदलाव किए हैं? Yes, a lot of changes in terms of fitness. तो कहते हैं बहुत सारे बदलाव मैंने किए हैं फिटनेस के लिए। For example, I don't need to play as much tennis now. वो कहते हैं अब मुझे ज़्यादा टेनिस खेलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि टेनिस में तो मैं बहुत एक्सपर्ट हो गया हूँ। My on court tennis time which used to be five hours a day has come to three hours. वो कहते हैं पहले मैं टेनिस पे ज़्यादा ध्यान देता था, लेकिन अब मैं टेनिस का एक्सपीरियंस्ड प्लेयर हो गया हूँ। तो पहले मैं पाँच घंटे प्रैक्टिस करता था टेनिस की और अब मैं तीन ही घंटे प्रैक्टिस करता हूँ। The remaining two hours now go on my fitness regime. तो वो कहते हैं कि जो टेनिस से भी समय मैं बचाता हूँ उसे भी अपने फिटनेस में लगाता हूँ, क्योंकि अब मेरी बॉडी मेरे से मांग रही है कि मुझे उस पर ज़्यादा वर्कआउट करना है। Staying injury free at this age is very important because the body doesn't recover as fast from it. तो वो कहते हैं अब मैं ये कोशिश करता हूँ कि मुझे चोट ना लगे। खेलने के दौरान अगर चोट लगेगी तो ठीक होने में वक्त लगेगा, क्योंकि अब हम जो है धीरे धीरे ओल्ड हो रहे हैं तो हमारी बॉडी में जल्दी जल्दी से ठीक होने की पावर भी रिड्यूस हो रही है। इसलिए कोशिश ये क्या करते हैं कि इनको चोट कम लगे। यहाँ पर रोशनी इनसे पूछती हैं, along with the determination and hard work it has also got to do with good genes. तो वो कहते हैं, कहती हैं रोशनी कि आप डिटर्मिनेशन दिखाते हैं, आप बहुत मेहनत करते हैं, क्या इसके अलावा आपको जीन्स मतलब होता है वो एक ऐसी चीज़ जो आप अपने पेरेंट्स से या ग्रैंड पेरेंट्स से इनहेरिट करते हैं, जो आपको मिलती है, है ना। जैसे कि आपको आपकी शक्ल बहुत हद तक आपके पापा से, मम्मी से, किसी से मिलती होती है, तो वो जीन्स का ही इम्पैक्ट होता है। तो वो कहते हैं, रोशनी पूछती है कि क्या आपकी मेहनत के अलावा कुछ गॉड गिफ्टेड भी है क्या आपको, आपकी जीन्स में भी कुछ चीज़ें हैं क्या? तो ये कहते हैं ऑफ कोर्स इट डज, हाँ बिल्कुल है। Talking about my genetic background I am really blessed. तो वो कहते हैं कि अगर मैं अपनी जेनेटिक बैकग्राउंड की बात करूँ, जिस बैकग्राउंड से मैं आया हूँ उसकी बात करूँ, तो जाहिर सी बात है कि मैं बहुत ही ज़्यादा ब्लेस्ड हूँ, मुझे भगवान का, भगवान की बहुत दया है मुझ पर। It's not just my inherent speed, agility और कॉन्सेंट्रेशन। तो कहते हैं ना ही सिर्फ इतना कि जो मैंने एक स्पीड अपने माता पिता से पाई है, या फिर एजिलिटी, मतलब कि एजिलिटी का मतलब होता है एबिलिटी टू मूव क्विकली, कि मेरे अंदर जल्दी से क्विकली मूव करने की एक जो पावर है और मेरा जो एक फोकस करने की शक्ति है, concentration. I have had to work on my techniques and fitness too. तो कहते हैं वो तो है ही, लेकिन इसके अलावा उसे बनाए रखने के लिए मुझे क्या करना पड़ता है, कुछ टेक्निक्स लगानी पड़ती है कि मैं फिटनेस भी अपनी बना के रखूँ। फिर वो कहते हैं I am so grateful to my parents for what they have done for me. वो कहते हैं कि मैं अपने पेरेंट्स को बहुत थैंकफुल हूँ जो भी उन्होंने मेरे लिए किया है। They have been great pillar of strength, specially dad's knowledge which come from being an Olympic championship champion and a doctor. वो कहते हैं कि वो मेरे को पावर देते हैं और स्पेशली मेरे डैड की जो नॉलेज है उससे मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हूँ, क्योंकि उनके डैड जो हैं Which comes from being an Olympic championship and champion and doctor. तो क्योंकि हो सकता है उनके फादर जो है चैंपियन हो या डॉक्टर हो, वैसे भी उनके फादर जो हैं एक हॉकी प्लेयर थे और उनकी मदर बास्केटबॉल प्लेयर थी, तो उनको कहीं ना कहीं वहाँ से बहुत बेनिफिट हुआ है। He is fastidious about my training regime. Fastidious का मतलब होता है कि परफेक्शन चाहने वाला आदमी, एक ऐसा व्यक्ति जिसे जो चाहता है कि हर एक चीज़ जो है बहुत परफेक्ट हो और वो जो है उसको आसानी से आप खुश नहीं कर सकते, क्योंकि वो जब तक परफेक्ट नहीं होगा वो खुश नहीं होगा, जब परफेक्शन उसे नहीं दिखेगा वो खुश नहीं होगा। तो उनके पापा इसी टाइप के व्यक्ति हैं और इसकी ट्रेनिंग को लेकर वो बहुत ज़्यादा परफेक्शन चाहते थे। Earlier he was able to travel with me, he doesn't now. तो कहते हैं पहले जब वो यंग हुआ करते थे तो वो मेरे साथ ट्रैवल करते थे, मेरे स्पोर्ट्स में जाते थे, मगर अब वो नहीं जा पाते। But he still has a huge role to play, he is my guiding light. तो कहते हैं कि लेकिन अभी भी मेरे फादर जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं मेरी लाइफ में, एक तरीके से वो मुझे गाइड करने वाली लाइट की तरह हैं जो मुझे हमेशा रास्ता दिखाते हैं, सही रास्ता दिखाते हैं। यहाँ पर रोशनी इनसे पूछती है, have you thought about calling it a day? Calling it a day का मतलब होता है कि deciding to stop doing something. मतलब कि फाइनली यहाँ पर रोशनी का सवाल है कि क्या आपने कभी सोचा कि मैं ये टेनिस का जो प्ले है, जो खेल है, इसे बंद कर दूँ, खेलना छोड़ दूँ, इसको क्विट कर जाऊँ? तो वो कहते हैं I have thought about it many times. तो Leander Paes कहते हैं हाँ, मैंने बहुत बार ऐसा सोचा है। The first time I almost give up tennis was when I was 19। तो कहते हैं पहली बार ऐसा तब हुआ था जब मैं 19 साल का था। Just a year before that I was number 1 at junior level and I had not lost a single match. तो वो कहते हैं कि जब मैंने टेनिस छोड़ने की का सोचा, ये वही साल था जिससे एक साल बाद ही मैं नंबर 1 जूनियर प्लेयर बना और उस पूरे साल मैं एक भी मैच नहीं हारा। मतलब जब मुझे बहुत बड़ी सक्सेस मिलने वाली थी उससे जस्ट पहले ही मुझे टेनिस को छोड़ देने का ख्याल आया था। The year I turn 19 I didn't win a single match that whole year. उसके बाद वो कहते हैं कि जब वो 19 साल के हो गए तो पूरा साल उनका, पहले तो वो चैंपियन बने, उसके बाद फिर एक साल ऐसा आया कि पूरे साल वो एक भी मैच नहीं जीते। मतलब पूरे साल हारते रहे, एक बार दो बार नहीं, पूरा साल उनका ऐसे ही गुजरा हार हार के। And I wasn't able to come home. और उनको इतनी शर्म आ रही थी अपने ऊपर कि वो घर भी नहीं जाना चाहते थे कि भाई मैं क्या मुंह दिखाऊंगा, क्योंकि मैं हमेशा जीतने वाला व्यक्ति रहा हूँ और आप पूरे साल भर से एक बार दो बार हो तो ठीक है, पूरा साल हमारा हारते हुए, सभी टूर्नामेंट में हारते हुए निकल रहा हूँ तो कैसा लगेगा। As an individual athlete you have to handle everything, uh, everything yourself. तो कहते हैं कि आप अकेले अगर एथलीट हैं, अकेले प्लेयर हैं, तो आपको हर एक चीज़ खुद ही मैनेज करनी होती है। So I was quite fed up and thought to myself what, what am I doing, this is crazy. That was the first time. तो कहते हैं क्योंकि मैं पूरे साल हार चुका था और बहुत बहुत हार देखने के बाद बहुत फेडअप हो चुका था, फिर मैं अपने आप से सवाल कर रहा था कि भाई मैं क्या कर रहा हूँ, क्या पागलपन है ये, छोड़ो ये सब। ऐसे ख्याल मुझे आ रहे थे। पहली बार मुझे ख्याल तभी आया था।
Thereafter there have been several times when I thought that it's time to quit. कहते हैं सिर्फ एक ही बार नहीं, लाइफ में बहुत बार मुझे ऐसे ख्याल आए कि अब वक्त आ चुका है टेनिस को छोड़ देने का, क्विट कर देने का। More recently when I won the French Open with Martina Hingis in 2016। कह रहे और अभी सबसे रिसेंटली मुझे वो ख्याल कब आया था टेनिस छोड़ने का, 2016 में जब मैं ओलंपिक्स में जीत के आया हूँ। मतलब ओलंप अगर मैंने उससे पहले छोड़ दिया होता तो मैं ओलंपिक्स देख ही नहीं पाता, उसकी जीत देख ही नहीं पाता। तो वो कहते हैं 2016 में मुझे रिसेंटली टेनिस छोड़ने का ख्याल आया था। I felt my career was complete. तो वो कहते हैं कि उस समय उन्हें लगा कि उनका करियर पूरा हो चुका है। But then I also felt that I had earn I had to earn a living. लेकिन फिर उन्होंने क्यों नहीं छोड़ा टेनिस, क्योंकि उन्हें अंदर से ये फीलिंग आ रही थी कि वो टेनिस नहीं छोड़ सकते। रीज़न बीइंग क्योंकि उनको पैसे कमाने हैं और पैसे कमा के उन्हें अपनी फैमिली के लिए ब्रेड लानी है, खाना लाना है, तो इसलिए उन्हें ज़िंदा रहने के लिए टेनिस खेलना पड़ेगा, इसलिए वो कंटिन्यू कर गए। ठीक है, आगे यहाँ पर रोशनी पूछती हैं, some feel that in sport one should retire while the going is good, what do you think? देखो स्पोर्ट्स में ऐसा कहा जाता है कि जब आप बहुत अच्छे हैं तभी आप रिटायर हो जाइए, क्योंकि तब आपकी रिस्पेक्ट बनी रहेगी कि आप बहुत अच्छे प्लेयर थे, है ना। जहाँ आप थोड़े से बुरे हुए, थोड़ा सा डाउनफॉल हुआ और उसके बाद आप रिटायर हुए, तो ये होता है कि भाई तुम तुम्हारी कंडीशन वैसी ख़राब थी, तो लोग आपका अच्छा टाइम भूल जाते हैं और बुरा टाइम याद रखते हैं। तो इस बारे में Leander Paes क्या सोचते हैं, ये रोशनी उनसे पूछ रही हैं, तो हमें यहाँ पर आंसर मिलेगा उनका। The athletes and the people I look up to left when they were at the top. वो कहते हैं कि ऐसे बहुत सारे एथलीट्स हैं, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपनी स्पोर्ट्स को क्विट कर दिया, छोड़ दिया जब वो अपने टॉप पर थे। अब वो यहाँ पर कुछ नाम बताते हैं जैसे Michael Jordan, Pete Sampras, Rod Laver, Martina Navra Navratilova and Muhammad Ali जैसे कुछ लोग हैं। Were all that were all at the peak of their career when they retired. तो वो कहते कहते हैं Leander Paes कि इन सबने तभी रिटायरमेंट लिया जब वो अपने करियर के सबसे टॉप पर थे। If I stop tomorrow I will have no regret, I have had such a blessed career. तो वो कहते हैं कि आने वाले समय में अगर मुझे रुकना पड़े और छोड़ना पड़े तो मुझे कोई रिग्रेट नहीं होगा, क्योंकि मेरा ओवरऑल करियर तो बहुत अच्छा था ना। If I wake up tomorrow and say I have had enough, I don't want to travel, I don't want to put in the hard yards, then that it take in difficult profession, I will be more satisfied. तो वो कहते हैं कि अ, अगर ऐसा हो इन फ्यूचर कि मैं उठूं और मुझे पता चले कि भाई ये बहुत हो चुका है, मैं बहुत चल चुका हूँ, मैं और नहीं चल सकता, बहुत कोशिश नहीं कर सकता, ये बहुत डिफिकल्ट हो गया प्रोफेशन में, तो भी मैं खुश होऊँगा कि चलो ठीक है, अब नहीं पॉसिबल हो पा रहा है मुझसे। My team is actually struggling to find newer things that can motivate me. वो कहते हैं लेकिन अपने टॉप पे तो आके नहीं छोड़ना चाहिए ना, आने वाले समय में जब मेरी बॉडी जवाब दे देगी और मेरे से नहीं हो पाएगा तब छोड़ने की बात अलग है, लेकिन अपने करियर के टॉप पर मैं नहीं छोड़ना चाहता। मेरी जो टीम है, Leander Paes कहते हैं कि उनकी टीम उनको मोटिवेट करने के लिए बहुत सारे काम करती है।
नई नई चीज़ें सोचती है कि इनको मोटिवेशन मिलता रहे और ये खेलते रहें। Earlier it was to go win French Open, go win US Open, then in the last three years it has been Davis Cup. तो वो कहते हैं पहले मेरे लिए फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन जैसे बड़े बड़े टारगेट्स हुआ करते थे और अब मेरे लिए डेविस कप जैसे टारगेट हैं जो कि नेशनल लेवल पर हैं। यूएस ओपन, फ्रेंच ओपन ये सब इंटरनेशनल लेवल पे चलते हैं, लेकिन डेविस जो है नेशनल लेवल पर कहते हैं उन्होंने, वो कहते हैं मैंने अपना टारगेट घटा दिया है, ऐसा नहीं कर सकता कि मैं छोड़ दूँ, तो टारगेट घटा के मैं छोटी चीज़ों पे आ गया हूँ, लेकिन मैं ऐसे नहीं छोड़ सकता चीज़ों को। यहाँ पर उनसे रोशनी पूछती है now is it Olympics 2020? और रोशनी जो उनकी इंटरव्यूअर है वो पूछती है क्या अब आपका अगला टारगेट क्या है, क्या आप ओलंपिक्स 2020 में जीतना चाहेंगे? No thoughts on that at all, maybe in a year from now I evaluate things. तो वो कहते हैं कि अभी तो मैं कुछ भी नहीं सोच रहा हूँ उस बारे में, लेकिन हो सकता है कि फ्यूचर में मैं इस बारे में कुछ सोचूं और कुछ ना कुछ इसके बारे में करने की कोशिश करूँ। ठीक है, अभी हम देखते हैं आगे क्या होता है। Coming back to your recent Davis Cup victory where your 43rd win made you most successful double player in the tournament's history. तो यहाँ पर रोशनी पूछती हैं, वापस आते हैं आपके डेविस कप की बात करते हैं, डेविस कप में जो आप जीते हैं, ये जो है where your forty third win made your most successful double player, वो 43 बार जीत चुके होंगे ओवरऑल अपनी लाइफ में। तो कहते हैं फोर्टी थर्ड आप, फोर्टी थर्ड बार आप जीते और आप बहुत सक्सेसफुल डबल प्लेयर टूर्नामेंट में जीत कर आए हैं और ये जो है इस टूर्नामेंट की हिस्ट्री में एक रिकॉर्ड कायम कर चुका है। It was indeed commendable that Rohan Bopanna and you pulled it off, given that two of you don't share a great rapport of the field. तो वो कहती हैं कि यहाँ पर यहाँ पे लिखा हुआ है ना डबल प्लेयर्स, डबल प्लेयर्स यानी इन्होंने जिनके साथ खेला था वो रोहन बोपन्ना है और इन दोनों ने मिलके जीता था ये ये डेविस कप। तो यहाँ पर वो कह रही हैं कि हालाँकि हमें पता है कि आपके रोहन बोपन्ना के साथ में बहुत अच्छे रिलेशंस नहीं है, बहुत अच्छे फ्रेंडली रिलेशंस नहीं है। ऐसे होता है ना, कुछ लोग हमारे ऑफिस में काम करते हैं, हमारे साथ पढ़ते हैं या कुछ ऐसे हो, लोग होते हैं जिनके साथ हमारा मिलना जुलना होता है लेकिन हमारे उनसे अच्छे रिलेशंस नहीं होते। तो उसी तरीके से लिया Leander Paes का ये रोहन बोपन्ना के साथ में अच्छे रिलेशंस नहीं हैं, लेकिन फिर भी जब वो फील्ड पे जाते हैं तो वो बहुत अच्छा खेलते हैं उनके साथ। कहते हैं जब हमारे तुम्हारे विचार मैच नहीं करेंगे तो हम साथ में जीतेंगे कैसे, लेकिन ये लोग यहाँ पर जीत कर आए हैं। तो इस बारे में रोशनी जो है इनकी इंटरव्यू उनसे पूछ रही हैं। तो ये क्या बताते हैं, ये बताते हैं if you look at Rohan and my record we have 90% winning records together. तो वो कहते हैं माना कि हमारे रिलेशंस अच्छे नहीं हैं, हम बहुत अच्छे फ्रेंड्स नहीं हैं, लेकिन अगर हम हमारे रिकॉर्ड्स चेक करोगे तो हम जब भी साथ खेले हैं उसमें से 90% टाइम हम जीते हैं। What I focus on is playing for the country, that's more important than an individuals. तो वो कहते हैं कि मैं जब भी खेलने जाता हूँ तो मैं ये नहीं सोचता कि मैं रोहन के साथ खेल रहा हूँ, मैं ये सोचता हूँ कि मैं देश के लिए खेल रहा हूँ और इसीलिए मेरे लिए जीतना थोड़ा सा आसान हो जाता है। That's something Mahesh Bhupathi and I I were able to do for so many years. तो कहते हैं महेश भूपति के साथ जब मैं खेलता था तो हम तब भी इसी बात पे फोकस करते थे कि हम साथ नहीं खेल रहे हैं, हम देश के लिए खेल रहे हैं।
We were very different personalities, but what we respect about each other is that when it came to playing for the country, we always put our best foot forward. तो वो कहते हैं कि हम, मैं और महेश भूपति बहुत ही अलग अलग किस्म के लोग हैं, है ना? लेकिन फिर भी जब भी हम खेलने भी आते हैं तो हम अपना सबसे डिफ़िकल्ट और सबसे ज़्यादा भयंकर एफर्ट देते हैं, सबसे पूरी कोशिश करते हैं कि हम बेस्ट फुट फॉरवर्ड का मतलब ही होता है to make a great effort to do something specially if it is difficult. कठिन भी हो तो भी पूरी कोशिश करते हैं, पूरी जान लगा देते हैं। That meant twenty four undefeated matches and that's a lot. वो कहते हैं और उसके बदले में मुझे चौबीस जीत, चौबीस बार जीत मिली है और मुझे लगता है कि ये काफ़ी है अपने देश को प्राउड फील कराने के लिए। यहाँ रोशनी उनसे पूछती है what's the relationship Mahesh Bhupathi and you share today. वो पूछती है महेश भूपति का नाम आप ले रहे हैं, महेश भूपति के साथ आपके कैसे संबंध हैं? The two of you played very well together, were the best of friends and then had a falling out. तो कहते हैं कि आप लोग बहुत अच्छा खेले साथ में, आप बहुत अच्छे दोस्त भी हुआ करते थे, लेकिन अब आप उतने अच्छे दोस्त नहीं रहे। मतलब फॉलिंग आउट का मतलब क्या है कि situation where the people are no longer friends, cause of disagreement, मतलब मत अलग अलग हो जाने के कारण दोस्ती टूट गई है। तो उन्होंने कहा पहले आप अच्छे दोस्त होते थे, साथ में खेलते थे, बहुत बार जीते हैं, लेकिन अब आप अच्छे दोस्त नहीं हैं। But in recent times things seems to be to a lot more cordial. Cordial का मतलब होता है फ्रेंडली। कहती है, कहती है रोशनी कि अब प्रेजेंट सिनेरियो में लगता है कि आप लोग फिर से फ्रेंड्स हो चुके हैं, बीच में आपकी फ्रेंडशिप टूटी थी, कैसे संबंध है आपके महेश भूपति के साथ में? We have very quick quirky relationship. Quirky मतलब होता है स्ट्रेंज, मत अजीब, तो हमारा बहुत अजीब रिश्ता है। We have known each other since we were kids. वो कहते हैं हम बचपन से एक दूसरे को जानते हैं। And for the majority of our careers we play together. वो ये कहते हैं कि हमने अपने करियर के ज़्यादातर समय एक साथ खेला है, हम एक साथ खेलते रहे हैं। We have seen some of the greatest highs and low lowest lows together. तो कहते हैं हमने कभी कभी बहुत अच्छा टाइम और बहुत बुरा टाइम भी साथ में देखा है। At the end of the day we both respect that we have done as a team and an individual. वो कहते हैं कि एंड में मैं ये कहना चाहूँगा कि हम दोनों बहुत रिस्पेक्ट करते हैं एक दूसरे की, क्योंकि हमने एज एन टीम, जब हम टीम की तरह साथ खेलते थे तो हम एक दूसरे का साथ बहुत अच्छे से देते थे। Also we were able to prove to the young India and that our country can be number one in the world. तो कहते हैं और हमने साथ में मिलकर ये प्रूव भी किया है कि हमारा देश नंबर वन पर हो सकता है, जिसके हम, हम उसके लिए कुछ ना कुछ करते रहे हैं, मतलब जीत कर अपने देश को नंबर वन पे लाए हैं साथ में। In any team when you have many people you are going to have a difference of opinion. वो कहते हैं जब भी कोई टीम चलती है, किसी टीम में काम होता है, ग्रुप में काम होता है, तो वहाँ पर ऐसे लोग होते हैं जिनके साथ आपकी नहीं बनती, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होंगे, वो कुछ और सोचते होंगे, आप कुछ और सोचते होंगे, वो तो होगा।
But that's what make the team hold together पर यही चीज़ होती है जो एक टीम को इकट्ठा बना के रखती है। सब एक जैसे होंगे तो कैसे चलेगा? अलग अलग ही तो होते हैं लोग। It's always a team effort और हमेशा टीम की जो एफर्ट्स होती है वही काम आती है। Even when you talk about my record it's actually India's record तो वो कहते हैं कि अगर आप मेरे रिकॉर्ड की बात करेंगे तो वो मेरा रिकॉर्ड नहीं है, वो इंडिया का रिकॉर्ड है। Everyone has contributed to it क्योंकि हर किसी का उसमें योगदान है। Mahesh is a part of it Mahesh Bhupathi, जो कि उनके दोस्त थे, बाद में दोस्ती टूटी, अब नॉर्मल रिलेशन है, उनको भी क्रेडिट देते हैं और कहते हैं Leander Paes कि महेश भी मेरी जीत का हिस्सा है। Rohan is a part of it Rohan, जिनके साथ उनकी बिल्कुल नहीं बनती, उसकी, उनका भी, उनको भी इसका क्रेडिट देते हैं और कहते हैं रोहन भी इसका हिस्सा है। जीशान अली, पूर्व Purav Raja, Gaurav Natekar, Vishal Uppal and Ramesh Krishnan all are part of it तो वो सभी प्लेयर्स जिन्होंने इनके साथ खेला है, उन सब की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि इन सबने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने में मेरी हेल्प करी है, इंडिया का नाम रोशन करने में मेरी हेल्प करी है। It's not just one or two years that we are talking about it's twenty nine years तो वो कहते हैं कि ये सिर्फ़ एक या दो साल की बात थोड़ी ना है कि हम जिसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं वो मेरा करियर है और ये उनतीस साल का करियर है। ट्वेंटी नाइन ईयर्स में बहुत सारे लोगों ने मुझे सपोर्ट किया होगा। Everyone from my parents and daughter to my coaches, trainers, the Davis Cup captains and my past teammates are all the part of it. तो वो कहते हैं मेरे मेरी फैमिली, मेरे पेरेंट्स, मेरी बेटी, मेरे कोच, मेरे ट्रेनर्स, मेरे डेविस कप में जो मेरे कैप्टन थे, सॉरी हाँ कैप्टन थे और जो मेरे जितने भी टीममेट रहे हैं आज तक सबने कहीं ना कहीं सपोर्ट किया है मुझे यहाँ तक पहुँचाने में और कहीं ना कहीं उन सब के कारण आज हम इंडिया का नाम रोशन कर पाए हैं। यहाँ पर पूछती हैं Roshni, you acted in the film Rajdhani Express a few years ago. Is Bollywood still on your mind? तो वो पूछती है कि कुछ साल पहले आपने राजधानी एक्सप्रेस नाम की एक पिक्चर में काम किया था, तो क्या अभी भी आपके दिमाग में बॉलीवुड है? क्या अभी अभी भी आप मूवीज करना चाहते हैं? During the during the making of Rajdhani Express, I learned about nuances of making a good film. तो वो कहते हैं कि जब मैंने राजधानी एक्सप्रेस में काम किया तो मैंने मैंने सीखा कि किस तरीके से अलग अलग साउंड, अलग अलग न्यूएंसेस का मतलब होता है difference in meaning, sounds and colours, मतलब अलग अलग कलर्स, अलग अलग साउंड्स के बारे में उन्होंने सीखा वहाँ पर, क्योंकि जब अब पिक्चर बनती है तो बहुत सारे साउंड्स, बहुत सारे म्यूजिक, बहुत सारे कलर्स यूज़ होते हैं, तो उनके बारे में उन्होंने सीखा कि एक गुड फिल्म बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं। It was something new for me and I thoroughly enjoyed myself. तो कहते हैं कि एक मेरे लिए नई चीज़ थी और मैंने इसको पूरी तरीके से एंजॉय किया, बहुत मज़ा आया मुझे। I learned that if I was to do another movie, the most important things are the script, the director and the production house. तो कहते हैं कि अगर मुझे फ्यूचर में कोई और भी मूवी करने का मौका मिलेगा तो फिर मैं देखूँगा कि क्या स्क्रिप्ट है, क्या कौन डायरेक्टर है और कौन सा प्रोडक्शन हाउस है, और फिर मैं उसके साथ आगे बढ़ूँगा। तो यहाँ पर आ, हम देखते हैं नेक्स्ट।
तो यहाँ पर पूछती है Roshni until Rajdhani Express happened people didn't know about the hidden actor in you वो कहती कहती हैं कि जब तक राजधानी एक्सप्रेस नहीं आई थी, हमको पता ही नहीं था कि आप एक्टर भी हो सकते हैं, आपके अंदर एक ये टैलेंट भी है। My great great grandfather was Bengali poet Michael Madhusudan Dutt तो बताते हैं कि मेरे जो पर पर दादाजी थे, वो एक बंगाली पोएट थे, जिनका नाम था Michael Madhusudan Dutt. He was immensely creative man वो इमेंसली का मतलब होता है एक्सट्रीमली वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव आदमी थे। He wrote rebel poetry right through the British rule and he was a freedom fighter वो कहते हैं कि जब अंग्रेज़ों का राज था तो वो रिबल पोइट्री लिखते थे, विद्रोहजनक कविताएँ जो कि ब्रिटिश का अपोज ब्रिटिशर्स का अपोज करती थी। और वो कहते हैं कि वो एक तरीके के फ्रीडम फाइटर हुआ करते थे। It's just that I was born to the parents who were athlete और उसके बाद वो बताते हैं कि मैं ऐसे माता पिता से जन्म लिया है मैंने, जो कि एथलीट्स हैं, जो कि स्पोर्ट्समैन हैं या प्लेयर्स हैं। So ironing my mom's and dad's Indian jersey fuelled my passion to win an Olympics medal तो कहते हैं कि मेरे मॉम डैड ने जो है कहीं ना कहीं मेरे अंदर वो बात फ्यूल करी, मेरे अंदर वो एनर्जी डाली कि मेरे को ओलंपिक्स जीतना चाहिए। Playing for India is the greatest motivation for me कहते हैं इंडिया के लिए खेलना मेरे लिए सबसे बड़ा मोटिवेशन है इंडिया के लिए जीतना। I would say that my talent actually lies in football and other creative areas, but I choose tennis because it is an Olympic and individual sport. तो कहते हैं कि हालाँकि मुझे फुटबॉल खेलने में मज़ा आता है फुटबॉल मेरे लिए बहुत अच्छा स्पोर्ट है लेकिन मैं टेनिस इसलिए चुनता हूँ क्योंकि टेनिस एक ऐसा स्पोर्ट है जिसमें आपको एक इंडिविजुअल जीतने का मौका मिलता है ओलंपिक्स में इसीलिए मैं चुनता हूँ। तो यहाँ पर रोशनी पूछती है so football was number one sport for you as a kid क्या आप जब बच्चे थे, छोटे थे तो फुटबॉल ही आपका फेवरेट स्पोर्ट था? It still is तो Leander Paes कहते हैं, अभी भी मेरा सबसे सबसे ज़्यादा फेवरेट गेम फुटबॉल ही है। I love football then then basketball hockey and tennis तो कहते हैं, सबसे ज़्यादा मुझे फुटबॉल पसंद है, फिर बास्केटबॉल पसंद है, फिर हॉकी पसंद है और सबसे आखिरी में उन्हें वो पसंद है जो वो इस समय खेल रहे हैं, वो एक टेनिस प्लेयर है तो tennis. In cricket I like the shorter format and I have got some close friends in cricketing fraternity तो वो कहते हैं कि क्रिकेट में मुझे जो है छोटे फॉर्मेट्स पसंद हैं और मैं बहुत सारे दोस्त हैं जो कहीं ना कहीं क्रिकेट से जुड़े हुए हैं। यहाँ पर पूछती है Roshni is your daughter Ayana interested in tennis क्योंकि ये Leander Paes जो है खुद टेनिस खेलते हैं तो क्या उनकी बेटी को भी टेनिस में इंटरेस्ट है, जिसका नाम है अयाना? तो ये बताते हैं yes she reckons her backhand is better than mine तो कहते हैं हाँ और रिकन्स का मतलब होता है थिंक सोचना। उसे लगता है कि उसका बैक हैंड एक तरीके से जब टेनिस खेलते हैं तो कहीं ना कहीं उसकी कोई टेक्निकल वर्ड है तो बैक हैंड जो है उसका Leander Paes से भी अच्छा है, ऐसा आयाना उनकी बेटी सोचती है विच इज़ प्रॉबेबली ट्रू तो कहते हैं और सही में ऐसा है, सच में ऐसा है।
Ayana is fast and tough, she is a leader. वो कहते हैं अयाना बहुत फास्ट है और बहुत हार्ड है, बहुत सॉफ्ट नहीं है और वो एक लीडर है। She is got a mind of her own and just like my dad she is very passionate about what she want. तो कहते हैं कि उसके पास अपना एक अलग सोचने का तरीका है, अपना अलग दिमाग है और वो मेरे पापा की तरह बहुत पैशनेट है वो करने में जो उसे करना है। ये एक इंटरव्यू था जो कि Hyderabad Times, the Times of India में छपा था 15 अप्रैल 2018 में। तो I hope कि ये बहुत मोटिवेटिंग रहा होगा आपके लिए और जिस, जिस जितना भी अच्छे तरीके से मैं इसे एक्सप्लेन कर सकती थी मैंने कर दिया है। I hope कि ये बहुत हेल्पफुल रहा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है, वो बहुत मोटिवेशन का काम करता है मेरे लिए। वी असिस्ट you Kapoor के साथ जुड़े रहिए और ऐसे ही बहुत सारी ब्लेसिंग्स बनाए रखिए। तो see you in next video. Thank you so much and stay blessed.